ओ my God, ये मूवी देखने के बाद मैं कह सकता हूँ Badboli Bhavna is the most unmissable and relatable movie of this year. First of all मैं बताना चाहूंगा कि ये मूवी आपको देखने को मिलेगी Amazon MiniTV पे, जिसको आप बहुत आराम से अपनी अमेजन ऐप पे जाके देख सकते हैं। उस पे आपको सिर्फ ये मूवी ही नहीं, बहुत सारी कमाल की सीरीज और बहुत सारी कमाल की वीडियोस फ्री में देखने को मिलेंगी। और अब बैक टू Badboli Bhavna. यार आपने कभी ना कभी ये सोचा होगा या फिर किसी को बोलते हुए जरूर सुना होगा कि यार आजकल तो हर कोई influencer बनने चल पड़ा है, जिसको देखो फोन उठाओ और influencer बना पड़ा है। और इवन आपके फ्रेंड्स या फैमिली में से कोई ना कोई एक मेंबर तो ऐसा होगा ही होगा जो छोटा नहीं तो बड़ा influencer जरूर होगा। सो ये जो मूवी है ये उस influencer के लिए तो है ही, पर इस influencer के साथ रहने वाले लोगों के लिए भी है। मतलब ये मूवी सबके लिए है। तो बेसिकली Badboli Bhavna की जो स्टोरी है वो रिवॉल्व होती है एक कपल के अराउंड, जिसमें वाइफ जो है वो एक influencer है और जो पति है वो एक प्राइवेट पर्सन है। उसको नहीं पसंद है कि उसकी लाइफ जो है इतनी ज्यादा इंटरनेट पे दिखाई जाए। तो आपको समझ आया झगड़े कहाँ होंगे। तो ऐसी नोक जोक और क्यूट सी मिसअंडरस्टैंडिंग के ऊपर ही बनी है Badboli Bhavna. इस मूवी में जो हस्बैंड का रोल निभा रहे हैं वो है अंकुश, जिनको आप उनकी सोशल मीडिया प्रेजेंस की वजह से जानते ही होंगे। बट वो जो रोल निभा रहे हैं वो एक प्राइवेट पर्सन का रोल निभा रहे हैं जो एक नॉर्मल जॉब करता है और उसको नहीं पसंद है कि मतलब इतना ज्यादा शोशा करना और हर चीज को सोशल मीडिया पे दिखाना, जिसकी वजह से उनकी और उनकी वाइफ में कुछ नोकझोंक होती रहती है। और इवन वो जो है एक नॉर्मल पति की तरह अपनी वाइफ और अपने रिलेटिव्स के बीच में भी जरूर पिसते हैं, because आपको पता है रिलेटिव्स को अगर कुछ चीज नहीं पसंद है तो वो है कुछ क्रिएटिविटी करना या कुछ नयापन करना, और सोशल मीडिया तो उनको बात ही नहीं है। और इन सारे रिलेटिव्स का काउंटर करने के लिए आती है Badboli Bhavna, जिसका रोल निभा रही है अपूर्वा, और मेरे को नहीं लगता उनको कोई तकल्लुफ की जरूरत है। अपूर्वा अपने रोल को इतने अच्छे तरीके से निभाती है कि आपको एक बार इमेजिन करके ऐसा लगता है कि अगर मान लो मेरी अगर कोई influencer बीवी हुई तो मेरे साथ भी सेम ही ऐसा ही होगा और सिमिलरली वो भी मेरे साथ ऐसे ही करने वाली है। तो आपको कई बार तरस भी आता है, पर कई बार आपको ऐसा लगता है क्या मैं ये चीजें हैंडल कर पाऊंगा कि नहीं। इस मूवी के अंदर अपूर्वा का जो बेस्ट पार्ट मुझे लगता है ना, वो तब लगता है जब भी उनको रिलेटिव्स कुछ तंग करते हैं या कुछ उनको परेशान करते हैं, तो वो किस तरीके से अपना एक शॉर्ट फॉर्मेट में वीडियो बनाती है एंड वो वीडियो बहुत ही क्रिएटिव और फनी होता है। तो वो आप देखोगे तो आपको खुद पता चलेगा कि बहुत ही मजेदार है। इस मूवी के अंदर एक बहुत ही अच्छा कंट्रास्ट दिखाया गया है कि कैसे एक नॉर्मल इंसान दुनिया को देखता है और किस तरीके से एक influencer दुनिया को देखता है। चाहे दुनिया सेम ही है पर दोनों एक अलग तरीके से देखते हैं और अपने तरीके से उसको पेश करना चाहते हैं या दिखाना चाहते हैं। ऑल्सो इस मूवी को जिस तरीके से डायरेक्ट किया गया है वो भी मुझे बहुत अच्छा लगा। लाइक किस तरीके से एक होटल में जाके ये लोग डिनर कर रहे होते हैं एंड उसके अराउंड पूरी स्टोरी घुमाई जाती है, तो वो बहुत ही creatively back and forth back and forth जाते हैं एंड आपको मजा भी आ रहा होता है उनको देखने में एंड कहीं ना कहीं थोड़ा बुरा भी लग रहा होता है। सो, मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप ये मूवी जरूर देखिएगा because ये एक half an hour long movie है और आपको बहुत ही ज्यादा मजा आएगा ये मूवी देखने में, because आपको पता चलेगा कि एक influencer के अराउंड लाइफ कैसे चलती है।
या तेरे एक मिलियन के गोल चक्कर पे तो घूम रही है ना हमारी ज़िंदगी।
स्माइल कर ले यार, फ्लर्ट कर ले, बीवी हूँ तेरी।
संकल्प कुमार से कंटेंट कुमार बन गया।
अरे बुआ जी आपको पता है दस लाख होने वाले हैं इसके एक मिलियन।
क्या बैंक बैलेंस?
ओ पैर दे ओ बीड़ा पैक बनाओ।